हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं dr bakul dev और आप देख रहे हैं your favourite Let's Crack NEET UG। और Let's Crack NEET UG पर, अ, लास्ट वीक जो हमने 90 डेज़ का क्रैश कोर्स स्टार्ट किया था, उसमें बहुत सिंसियरली आप सब लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हमें भी थोड़ा मज़ा आ रहा है आप लोगों को पढ़ाने में। बस ये है कि इसी तरीके से कॉन्टिन्यूसली 90 डेज़ तक अपने पेस को, अपने कॉन्टिन्यूटी को, अपने कमिटमेंट को मेंटेन रखिए और आप ये मान के चलें कि जो लास्ट फिनिशिंग टच आपको चाहिए neet 2021 से पहले, वो जोश 2021 90 डेज़ का जो क्रैश कोर्स है उसमें हम लोग आपके लिए, आ, आपको वो फिनिशिंग टच अवेलेबल करवाएंगे। तो आ जाओ बेटा जल्दी से। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। कौन कौन बच्चे आ गए हैं देखो, करण, मान सिंह, Dilkhush, Sneha, Farzana, Shalini, good morning, good morning, good morning. जल्दी से आ जाइए। जोश बैच जो है पहले उसके बारे में बता दूं आपको। अ, वैसे तो आप रेगुलरली आ ही रहे हैं, रूटीनली आ ही रहे हैं सारे के सारे बच्चे, but this is a 90 day crash course which we have started in last week. अभी ये इसका, अ, बिल्कुल पांचवा छठा लेक्चर है। सुबह 7 बजे इसमें मेरी क्लास होती है, सेवन ओ क्लॉक, और ठीक मेरी क्लास के बाद में अंकित सर आपको फिजिक्स पढ़ाते हैं। बहुत अमेजिंग sessions होते हैं सर के फिजिक्स के, आप लोगों ने एक्सपीरियंस भी किया होगा डेफिनेटली। इसके बाद शिवानी मैडम की क्लास होती है आपकी। अ, शिवानी मैडम भी बहुत एक्सपीरियंस्ड और अमेजिंग एजुकेटर हैं, बहुत लंबे वक्त से पढ़ा रही हैं और इनके sessions में भी आपको बहुत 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 चीज़ें लर्न करने को मिली होंगी। रोहित सर केमिस्ट्री की क्लास लेते हैं 10 बजे और अर्चना मैडम फिजिक्स पढ़ाती हैं आपको 11 बजे। ये जो टीम यहाँ आपको दिखाई दे रही है ये, अ, बहुत ही अमेजिंग टीम है। बहुत सिंसियरली और बहुत डेडिकेशन के साथ हम सब लोग एफर्ट कर रहे हैं कि 90 डेज़ में आपका पूरा का पूरा सिलेबस हम कंक्लूड करें। तो इस टीम के साथ एसोसिएटेड रहिए, जुड़े रहिए। अ, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखा है नीचे Telegram channel का, उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ डेली हम लोग, अ, नोट्स पोस्ट करते हैं। इसके अलावा और जितनी भी चीज़ें हैं, इन्फॉर्मेशंस, वो भी वहाँ पर सारी की सारी आपको मिलती है। तो जल्दी से जल्दी से लाइक कर दीजिए सेशन को और आ जाइए सारे बच्चे। अच्छा, neet 2022 के लिए भी हम लोगों ने बैच स्टार्ट कर दिया है। जो बोर्ड में है बच्चे अभी, जिनका बोर्ड पोस्टपोन्ड हो गया है, मिशन, अ, neet 2022 के नाम से, इसको 2 ही दिन हुए हैं अभी बैच को और इसमें भी टीम सेम है। देखिए, ये जो बैचेज हमने अभी डेवलप किए हैं बड़े स्ट्रक्चर्ड मैनर में बनाए हैं बैच सारे के सारे, और स्ट्रक्चर्ड मैनर में इसलिए बनाए कि क्लासेस किसी की क्लैश ना करें, स-, अ, सिंक्रोनाइज्ड मैनर में साइंटिफिकली आपका पूरा का पूरा सिलेबस कवर हो और कहीं पर भी कोई लक्यूना ना बचे। ये हमारा होल हार्टेड एफर्ट है, है ना।
तो जो बोर्ड के बच्चे हैं उनके लिए ये है। आ जाइए जल्दी से, animal kingdom का सेक्शन चल रहा है, आप याद कीजिए। वैसे तो जो डेजिग्नेटेड आज हमारे दो फाइला हैं, that is Aschelminthes and Annelida, लेकिन सीलेंट्रेटा का भी कुछ पोर्शन लास्ट लेक्चर में बच गया था, तो I will start with Coelenterata. And before that, before that अब देखो बेटा, तुम्हारे एग्जाम का बहुत थोड़ा सा वक्त बचा है और इस थोड़े से वक्त में, इन तीन साढ़े तीन महीने के टाइम में अगर थोड़ा सा भी आपको एडेड सपोर्ट मिल जाए तो यूट्यूब पर तो हम लोग sessions ले ही रहे हैं, but we are also available on Plus. हम सभी लोग प्लस पर भी आपकी क्लासेस ले रहे हैं और Unacademy Learning App आप ले लेते हैं और प्लस का कोई भी एक सब्सक्रिप्शन, जैसे तीन महीने का भी सब्सक्रिप्शन आप ले लेते हैं, तो that is going to be wonderful, it is strongly recommended. इस वजह से मैं इस चीज़ को आपको कह रहा हूं क्योंकि एक ऑन द गो आपके पास में एक ऐसा टूल आ जाता है जिससे कि आप बहुत आसानी से अपने सारे के सारे क्वेरीज को, अपनी सारी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। हम लोग तो खैर डेली मिलते ही हैं, लेकिन डेली हम मुला-, मुलाकात कितनी देर के लिए करते हैं? एक घंटे के लिए। Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पर हम ऑलमोस्ट एवरी टाइम आपके लिए अवेलेबल हैं। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं, पर्सनली हम सभी को रिवर्ट भी करते हैं, ठीक है। आप हमें फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे हमारी सीधे मेंटरशिप में आ सकते हैं। So I would strongly recommend you to go for the plus course. चाहे आप तीन महीने का कोर्स लें, लेकिन उसको लीजिए, ये बहुत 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 बेनिफिशियल होने वाला है। और अभी तो आपके लिए बहुत एक अच्छा ऑफर भी चल रहा है, आप तीन महीने का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो neet तक की आपको वैलिडिटी मिल जाएगी। अच्छा, एक चीज़ और, ये अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इस सब्सक्रिप्शन का जो ओवरऑल फी है that is not more than three thousand two hundred per month. इसमें भी आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। You just have to use this code BDEV. इस कोड का आप इस्तेमाल करेंगे तो इसकी इंफॉर्मेशन मेरे पास आ जाएगी, आप मेरी डायरेक्ट मेंटरशिप में आ जाएंगे और मुझसे सीधे कांटेक्ट कर पाएंगे किसी भी चीज़ के लिए। So I would recommend strongly all of you to subscribe three month package. ये जो थ्री मंथ का पैकेज है इसको सब्सक्राइब कीजिए, it is going to be highly beneficial for all of you, ठीक है। चलिए, अभी कुछ बैचेस यहाँ स्टार्ट हुए हैं। देखो लास्ट लीप बैच स्टार्ट हुआ है, एंथ्यूज बैच स्टार्ट हुआ है, इसके बाद आपका नर्चर बैच स्टार्ट हुआ है, बस अभी स्टार्ट हुए ही हैं तीन चार दिन पहले। ऑल ओवर इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर सब आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे। चलो जी, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो बातें मुझे आपको बतानी थी वो मैंने बता दी हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, we are starting quickly now. इसको लाइक करके और शेयर कर दीजिए सेशन को। कुछ बच्चे क्या है कि अभी वो एक हैबिट में है ना, जागते नहीं है, जागते नहीं है जल्दी से, तो वो जाग जाएं ज़रा। चलो जी, animal kingdom हम लोग सीलेंट्रेटा वाला सेगमेंट स्टार्ट कर चुके थे। मैं थोड़ा सा रिकैप दे देता हूँ इसके जनरल कैरेक्टर्स का। सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, फिर प्लेटी, फिर एसके, ये सारी की सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो sir let us start with Coelenterata. मैंने आपको सीलेंट्रेटा में ये बताया था, याद कीजिए, ये सीलेंट्रेटा टर्म कैसे पड़ा।
सीलेंट्रेटा टर्म इस वजह से पड़ा क्योंकि इन ऑर्गेनिज्म में एक कैविटी होती है बॉडी में जिसको हम कहते हैं सीलेंटेरॉन या गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। जब मैं कहता हूं गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी तो गैस्ट्रो का मतलब तो वो इंटेस्टाइन का पर्पस, जीआईटी का पर्पस सॉल्व कर रही है, और जब मैं कहता हूं वेस्कुलर इसका मतलब वो उस फूड को सर्कुलेट भी कर रही है with in the cavity, nutrients को। तो वो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम का कंबाइंड फॉर्म है, आप ये मान करके चलें, ठीक है। इनमें सिस्टम्स तो खैर बनते ही नहीं हैं, लेकिन वो डाइजेशन का भी काम हो रहा है वहाँ और, अ, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स का भी काम वहाँ पर हो रहा है, इस वजह से सीलेंट्रॉन कहलाता है। और सीलेंट्रॉन टर्म से ही सीलेंट्रेटा डिराइव हुआ है। अच्छा, इसके अलावा इसका एक और नाम है, आप बच्चों को यह भी पता होगा, another name for this group is Cnidaria. और ये नाम क्यों पड़ा है? Because of presence of cnidoblast. Sting cell इनमें प्रेजेंट होते हैं जो कि करेक्टरिस्टिक फीचर है इस फाइलम का। हर फाइलम के अपने अपने करेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं। जैसे स्पॉन्जेस में हमने क्या पढ़ा था, कैनाल सिस्टम, वो और कहीं भी नहीं मिलता, पूरे animal kingdom में केवल स्पॉन्जेस में एग्जिस्ट करता है। इसी तरीके से यहाँ पर स्टिंग सेल मिलती हैं जिनको हम कहते हैं निडोब्लास्ट। अभी उनके बारे में कुछ और चीजें बताऊंगा आपको। और इस वजह से इसका एक और नाम आ जाता है, that is Cnidaria. तो कई बार क्वेश्चन इस तरीके से पूछे गए हैं कि why they are known as cnidarians, why they are known as coelenterates. तो सीलेंट्रेट इस वजह से कहे जाते हैं क्योंकि सीलेंट्रॉन होता है, और निडेरियन इस वजह से कहे जाते हैं क्योंकि इनमें निडोब्लास्ट प्रेजेंट होता है। ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। अब इनके जनरल कैरेक्टर्स देख लेते हैं और स्पंज से कंपेयर करते हुए आगे बढ़ेंगे। देखिएगा, एक्वेटिक, मोस्टली मरीन, सॉलिटरी और colonial. Similar was the case with sponges. Sponge भी एक्वेटिक थे, ज्यादातर मरीन थे और सॉलिटरी ही थे, कॉलोनियल स्पंजेस हमारे पास नहीं थे। यहाँ सेल टिश्यू ग्रेड का ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन स्पॉन्जेस में ऑर्गेनाइजेशन था सेल ग्रेड, टिश्यूज स्पॉन्जेस में नहीं बने थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टिश्यूज पहली बार किस फाइलम में बनते हैं? सीलेंट्रेटा में। इनमें रेडियल सिमेट्री होती है और ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है, जबकि स्पॉन्जेस में मैंने आपको बताया था एसिमेट्रिकल होते हैं, और अगर बॉडी प्लान की मैं बात करूं तो that is cell aggregate body plan. ये सारी चीजें आपको स्पॉन्जेस में बता चुका हूं। डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी दो जर्म लेयर होते हैं इनमें। Similar was the case in sponges. Sponges में भी दो ही जर्म लेयर थे, बाहर वाला पिनेकोडर्म कहलाया, अंदर वाला कोइनोडर्म कहलाया। यहां बाहर वाला एपिडर्मिस और अंदर वाला गैस्ट्रोडर्मिस। सीलेंट्रॉन या गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी के बारे में तो बता ही चुका हूं।
जो दो पर्पस सर्व करती है। डाइजेशन यहाँ एक्स्ट्रा और इंट्रासेल्यूलर, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, सारे बच्चे ध्यान से सुनना। यूजुअली डाइजेशन एक्स्ट्रा सेल्यूलर ही होता है। जैसे हमारी बॉडी में अगर कोई पूछे डाइजेशन कैसा होता है, तो इंटेस्टाइन के ल्यूमन में डाइजेशन होता है, उसको आप या तो ल्यूमिनल डाइजेशन कह दें या आप उसको एक्स्ट्रा सेल्यूलर डाइजेशन कह दें, but it is taking place within the lumen, ठीक है, आउटसाइड द सेल। यहां दोनों तरह से हो रहा है, intracellular as well as extra cellular, याद रहे। और स्पॉन्जेस में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, स्पॉन्जेस में मैंने आपको बताया था डाइजेशन होता है intracellular within the cell. Respiration excretion के लिए कोई स्पेसिफाइड स्ट्रक्चर नहीं है, डिफ्यूजन से होगा। यही चीज स्पॉन्जेस में मैंने आपको बताई थी, सेम, कोई चेंज नहीं है। रिप्रोडक्शन दोनों ही तरह से होंगे, लोअर ग्रुप्स है ना ये, लोअर ग्रुप्स में एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों तरह से होता है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल, और इनके लार्वा का नाम कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में बच्चों, तो ये लार्वा का नाम सारे बच्चे याद रखेंगे, प्लेनुला लार्वा, ठीक है, this is planula. Indirect development, indirect development का मतलब भी बता चुका हूं। If during the course of development a larval stage appears, development के दौरान अगर लार्वल स्टेज अपीयर होता है तो उसे हम कहते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, अदरवाइज हम कहेंगे डायरेक्ट डेवलपमेंट। ये आपको सी एनिमोन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अभी और इसको एक्सप्लेन करूंगा। सी एनिमोन जिसे कि बाइरेडियल सिमेट्री जिसमें मिलती है, ये आपको कोरेलियम दिखाई दे रहा है, पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था, इसको हम कहते हैं रेड कोरल, मूंगा। अंगूठी में जो रत्न पहना जाता है ना, एक लाल रंग का पत्थर पहना जाता है, मूंगा, आपने घर पे देखा होगा कभी किसी को अंगूठी पहने हुए सोने की, उसमें रेड कलर का स्टोन होगा, वो इसके एक्सोस्केलेटन से मिलता है। ये आपको जेलीफिश दिखाई दे ही रहा है, ये कुछ इनके प्रिंसिपल ऑर्गेनिज्म है। और यहाँ ये दिखाई दे रहा है फाइसेलिया, जिसे हम कहते हैं Portuguese man of war. Examples अभी और डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले कुछ और चीजें समझो। जब हम कहते हैं कि जर्म लेयर होते हैं, दो जर्म लेयर है ना इनमें, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। तो let me draw a diagram quickly. Hydra का एक डायग्राम अगर मैं ड्रॉ करूं यहां, जस्ट अ मिनट, देखिए ये देखिए, ये इसके टेंटिकल्स हैं, ठीक है साहब। अब मैंने आपको क्या बताया, डिप्लोब्लास्टिक टू जर्म लेयर, बाहर वाला एपिडर्मिस, अंदर वाला गैस्ट्रोडर्मिस। बाहर वाला लेयर क्या कहलाया बच्चों, एपिडर्मिस, अंदर वाला लेयर क्या कहलाया? गैस्ट्रोडर्मिस। और इन दोनों के बीच में एक सब्सटेंस भरा रहता है जिसे हम कहते हैं मीजोग्लिया, जो कि जिलेटिनस है। याद कीजिए स्पॉन्जेस में भी एक जिलेटिनस सब्सटेंस भरा हुआ था, लेकिन उसका नाम हमने क्या दिया था? मीजनकाइम। यहां क्या टर्म इस्तेमाल कर रहे हैं? मीजोग्लिया। और ये जो कैविटी आपको दिखाई दे रही है, इसी कैविटी का नाम क्या है? सीलेंट्रॉन, या हम कह दें गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। अब याद कीजिए स्पॉन्जेस में मैंने आपको बताया था कि ये जो जिलेटिनस मीजनकाइम होता है इसमें कई तरह के सेल होते हैं जिनको हम कहते हैं अमीबोसाइट। और वहां मैंने स्पेसिफाई किया था, वो स्पॉन्जेस में होता है बेटा हरजोत, वो स्पॉन्जेस में होता है। तो वहां मैंने स्पेसिफाई किया था कि मीजनकाइम में जो अमीबोसाइट होते हैं वो कई तरह के हो सकते हैं, लेकिन एक सेल ऐसा होता है जो स्पॉन्जेस में एग्जिस्ट नहीं करता। कौन सा सेल होता है भाई बताओ जरा, जल्दी से रिस्पॉन्ड करो, जल्दी से रिस्पॉन्ड करो। स्पॉन्जेस में हर तरह के सेल मिल जाते हैं, लेकिन एक स्पेसिफिक सेल एग्जिस्ट नहीं करता। वो सेल कौन सा है? Respond fast, I am going through your messages. देखें कौन बताता है सबसे पहले। हरजोत, बहुत अच्छे बेटा, very good very good Harjot, very good. Rukhsar, very good. Nerve cell, तो नर्व सेल इस फाइलम में पहली बार आता है। बाकी सेल जो है इनके नाम आप याद न करें, कोई खास बात नहीं है। जैसे एपिथेलियोमस्कुलर सेल है, एंडोथेलियोवैस्कुलर सेल है, बेसल सेल है, इंटर, हाँ तीन सेल के बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला तो ये कि नर्व सेल तो पहली बार आया। दूसरी चीज आपको ये पता होनी चाहिए स्पॉन्जेस में, अब जल्दी से फिर से रिस्पॉन्ड करो। स्पॉन्जेस में मैंने आपको बताया था there is a cell which is responsible for significant capacity of regeneration in sponges. वो सेल कौन सा था? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। Which cell is responsible for significant power of regeneration in sponges? Respond, respond. Rukhsar, बहुत अच्छे बेटा। श्रेयन, वेरी गुड। आर्कियोसाइट, इसी तरह का एक सेल यहां मिलता है जिसे हम कहते हैं interstitial cell, that is undifferentiated cell और I can say stem cell, and it is responsible for the power of regeneration in case of coelenterates. और तीसरे नंबर पर जो सेल आपको पता होना चाहिए वो है निडोब्लास्ट, या मैं कहूं स्टिंग सेल। स्टिंग सेल इस फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक फीचर। तो बाकी सेल के बारे में आपको जानकारी है नहीं है चलेगा, लेकिन ये तीन सेल सीलेंट्रेटा में याद रखिए। Interstitial cell which is responsible for the significant capacity of regeneration, nerve cell which appear for the first time in entire animal kingdom, and cnidoblast और स्टिंग सेल जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर है इस पर्टिकुलर phylum का। अब मैं आपको निडोब्लास्ट के बारे में दो तीन चीजें जल्दी से बता दूं, क्योंकि कई बार उनके डायग्राम आपको दे दिए जाते हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। So I am drawing a structure diagram of cnidoblast और स्टिंग सेल। तो देखो बेटा, स्टिंग सेल होता है इस तरह का, हैव ए लुक। ये आपको स्टिंग सेल दिखाई दे रहा है। यहां एक ढक्कन के जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं ऑपरक्यूलम, और नीचे एक और छोटा सा थैला इसमें है जिसे हम कहते हैं निमेटोसिस्ट। इस ढक्कन से एक शाफ्ट के जैसा स्ट्रक्चर डेवलप होता है, समथिंग लाइक दिस, और फिर इस शाफ्ट से जो थ्रेड डेवलप होता है वो थ्रेड इसके ऊपर लिपटा रहता है लाइक दिस। समझ में आ रही है बात? फिर यहां एक स्प्रिंग के जैसा स्ट्रक्चर है जिसे कहते हैं लेसो, ये इसका न्यूक्लियस है, और यहां कुछ रॉड के जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जिनको हम कहते हैं रिफ्रेक्टाइल रॉड। अभी लेबल करता हूं इसको आपके लिए। ये आपका स्टिंग सेल है, लेकिन ये अनडिस्चार्ज्ड स्टिंग सेल है। जब ये सेल डिस्चार्ज हो जाएगा, यानी जब ये किसी शिकार पर अटैक करेगा सेल, तो इसी सेल की पोजीशन कैसी हो जाएगी देखिएगा जरा। अब ये जो ढक्कन के जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है ऑपरकुलम, ये ओपन हो जाएगा। ये अंदर वाला थैला है निमेटोसिस्ट जिसे कहते हैं। ये आपका शाफ्ट ऊपर की तरफ खुल गया, और ये थ्रेड जो दिखाई दे रहा है ये थ्रेड उस शिकार की बॉडी में पेनिट्रेट कर जाएगा। ये लेसो दिखाई दे रहा है, ये न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है, और ये रिफ्रेक्टाइल रॉड दिखाई दे रहे हैं। Let me label this quickly, जिससे कि आप जान पाएं कि ये एग्जैक्टली चीजें होती क्या हैं। ये है ऑपरकुलम, ठीक है। ये सेंसिटिव स्ट्रक्चर है जिसे हम कहते हैं निडोसील। ये आपको शाफ्ट दिखाई दे रहा है, शाफ्ट के चारों तरफ ये लिपटा हुआ थ्रेड दिखाई दे रहा है। अंदर एक और थैला दिख रहा है जिसको हम कहते हैं निमेटोसिस्ट, और इसमें यूजुअली कोई ना कोई पॉइजनस सब्सटेंस भरा रहता है, हिप्नोटॉक्सिन। ये न्यूक्लियस है, ये स्प्रिंग के जैसा स्ट्रक्चर है जिसे हम कहते हैं लेसो, और ये जो स्ट्रक्चर्स हैं इनको हम कहते हैं रिफ्रेक्टाइल रॉड्स। अब ये जो सेल आपको दिखाई दे रहा है ये तो है अनडिस्चार्ज्ड।
ये अभी इस्तेमाल नहीं हुआ। ये जो सेल दिखाई दे रहा है ये है डिस्चार्ज। कहने का मतलब ये है कि जैसे ही कोई शिकार इस सेल के नजदीक आएगा वैसे ही इसकी परमिएबिलिटी वाटर के लिए बढ़ जाएगी, इसमें पानी तेजी से एंटर करेगा, अंदर वाले थैले पर थोड़ा प्रेशर बढ़ेगा निमेटोसिस्ट पर, ये ऑपरकुलम ढक्कन की तरह खुल जाएगा और ये तेजी से बाहर निकलेगा थ्रेड, और जो भी शिकार होगा उसकी बॉडी में पेनिट्रेट कर जाएगा। जैसे मान लीजिए ये कोई शिकार है, एज्यूम कीजिए कि ये कोई शिकार है, suppose this is an organism, Daphnia है मान के चलो ये, जो कि हाइड्रा का फेवरेट फूड है डेफनिया। तो ये डेफनिया की बॉडी में पेनिट्रेट कर गया और न केवल पेनिट्रेट कर गया बल्कि यहाँ जो टॉक्सिन टॉक्सिक सब्सटेंस भरा हुआ था वो यहाँ आ गया, हिप्नोटॉक्सिन। वो इसको शिकार को पैरालाइज कर देगा और शिकार को फिर वो टेंटिकल्स की हेल्प से हाइड्रा एनगल्फ कर जाएगा। ठीक है साहब, बोलो भाई बोलो, क्लियर है <clears throat> सारे बच्चों को? <clears throat> स्टिंग सेल में कोई कंफ्यूजन नहीं है। स्टिंग सेल एक बार डिस्चार्ज हो गया उसके बाद दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसको गिरा दिया जाएगा, इसकी जगह पर नई स्टिंग सेल बनेगी। फर्स्ट। सेकंड, स्टिंग सेल हमेशा एक ग्रुप के फॉर्म में मिलेंगे और स्टिंग सेल्स का ग्रुप क्या कहलाता है भैया? Battery. Battery is the group of sting cell. Sting cell हमेशा एक ग्रुप में मिलते हैं जिनको हम कहते हैं बैटरी। तो ये कुछ बेसिक बातें हो गई, ठीक है। अच्छा बच्चों, जिन भी बच्चों ने सेशन लाइक नहीं किया उसको लाइक करो और शेयर करो, स्प्रेड करो, है ना, ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाओ इसको। तो ये आपका स्टिंग सेल हो गया and this cell is characteristic feature of Coelenterata. अब हालांकि स्टिंग सेल भी कई तरीके की होती है, पर आपको उतनी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। चार तरह के स्टिंग सेल होते हैं, जिसको डेस्मोनीम या वॉल्वेंट या होलोट्राइकस आइसोराइजस, एट्राइकस आइसोराइजस, डेस्मोनीम, वहां मत जाइए, वो डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अगर किसी गाइड में दे भी रखा है उसको छोड़ दीजिए। देखो बायो में <clears throat> ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है, स्पेसिफिकली बायो के लिए बोल रहा हूँ, अब जो पैटर्न neet का चल रहा है उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें कितना पॉइंट, कितनी चीज़ें छोड़नी है पढ़ते वक्त, क्योंकि biology अनलिमिटेड है। आप माइटोकॉन्ड्रिया पर तीन बुक्स पढ़ सकते हैं, तीन वॉल्यूम में बुक्स, और सारे साल केवल माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ते रह सकते हैं, लेकिन आपका पर्पज सर्व नहीं होगा उससे। We are preparing for exam, उस एग्जाम का एक डेजिग्नेटेड सिलेबस है, डिफाइंड सिलेबस है, और हमें उस सिलेबस को तैयार करना है जिससे हम एग्जाम को क्रैक करें। तो this much is more than sufficient, इससे आगे आपको नहीं जाना है। आपको स्टिंग सेल पता होना चाहिए, डिस्चार्ज अनडिस्चार्ज के डायग्राम्स, इनके जो लेबल्स हैं वो पता होने चाहिए सारे के सारे, बैटरी के बारे में पता होना चाहिए, डिस्चार्ज होने के बाद इसको दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जा, जा सकता, ये पता होना चाहिए, एंड that is sufficient, इससे ज़्यादा की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना।
चलो अब आगे चलते हैं। ये हो गया आपका स्टिंग सेल। अब आते हैं एक और बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट में जिसे हम कहते हैं मेटाजेनेसिस। ये भी सिलेंट्रेटा का करेक्टरिस्टिक फीचर है, ध्यान से देखिएगा। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि <clears throat> metagenesis पर हम चलें उससे पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन करूं कि एग्जैक्टली आपने प्लांट्स में पढ़ा होगा ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। प्लांट्स में जो होता है उनमें आप क्या पढ़ते हैं भाई प्लांट्स में कि there is an haploid stage and diploid stage. तो ये हैप्लॉइड और डिप्लॉइड स्टेजेस ऑल्टरनेटिवली अपीयर होती हैं, जिसे हम कहते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। प्लांट्स में पढ़ा होगा ये आपने, ज्यादातर प्लांट्स में होता है ये। First haploid and then diploid, then haploid and then diploid, alternatively ये स्टेजेस अपीयर होती चली जाती हैं। ठीक है, क्लियर। अब यहां हम एक टर्म इस्तेमाल कर रहे हैं बेटा, मेटाजेनेसिस। मेटाजेनेसिस एक स्पेसिफिक मोड है ऑल्टरनेशन जनरेशन का, जिसमें हैप्लॉइड और डिप्लॉइड के बीच में नहीं होता, एसेक्सुअल और सेक्सुअल स्टेजेस के बीच में ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। तो this is a specific mode of alternation of generation जिसे हम कहते हैं metagenesis. And metagenesis also is characteristic feature of phylum Coelenterata. यहां ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मेटाजेनेसिस का मीनिंग क्या है। एसेक्सुअल स्टेज बनेगा, फिर सेक्सुअल बनेगा, सेक्सुअल से फिर एसेक्सुअल बनेगा, फिर सेक्सुअल बनेगा, and the cycle will continuously go on. तो all these stages will appear alternatively. समझ में आ रही है बात अच्छे से? जब ये सारी स्टेजेस ऑल्टरनेटिवली अपीयर होंगी तो इस इवेंट को हम क्या कहेंगे, मेटाजेनेसिस। अब यहां मैं आपको एक लाइफ साइकिल दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर आपको ये क्लियरली विजिबल है तो देखिए जरा, ये ओबेलिया है, इसको हम कहते हैं सी फर। तो जरा ध्यान दीजिए। अच्छा, ओबेलिया पर जाने से पहले एक चीज और बता दूं कि ये जो एसेक्सुअल स्टेज है हमारा, उसको तो हम कहते हैं पॉलिप, और सेक्सुअल स्टेज जो होता है हमारा उसे हम कहते हैं मेड्यूसा। पॉलिप स्टेज तो होता है सिलेंड्रिकल और मेड्यूसा होता है अम्ब्रेला शेप्ड, और ये ऑल्टरनेटिवली लाइफ साइकिल में अपीयर होते हैं। ठीक है, तो आपको यहां दिखाई दे रहा है मेड्यूसा, ये मेड्यूसा स्टेज दिखाई दे रहा है, देखिए ओबेलिया के मेड्यूसा दिखाई दे रहे हैं आपको, ये भी मेड्यूसा है, ये भी।
एक ने एग प्रोड्यूस किया, एक ने स्पर्म प्रोड्यूस किया, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चल रहा है बच्चों। जाइगोट बन गया, एम्ब्रियो बन गया, ये स्विमिंग लार्वा बन गया, लार्वा यहाँ आके चिपक गया। अब देखो ये कौन सा स्टेज बन गया यहाँ पे, तुरंत ये आपको दिखाई दे रहा है polyp stage. Now this is polyp. तो मेड्यूसा बना, medusa gave rise to polyp, फिर पॉलिप ग्रो हुआ और पॉलिप से अल्टीमेटली क्या बन गया, medusa. That is how the life cycle goes on. आपको इसके डिटेल में नहीं जाना है, केवल इतना पता होना चाहिए मेटाजेनेसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से। First, what is metagenesis? Specific mode of alternation of generation in which asexual and sexual stages appear alternatively. एक चीज तो ये पता होनी चाहिए। दूसरी चीज ये पता होनी चाहिए कि भाई एसेक्सुअल स्टेज को क्या कहते हैं, the answer is polyp. Sexual stage को क्या कहते हैं, द आंसर इज मेड्यूसा। हमारा जो पॉलिप है that is always cylindrical in appearance, जैसा कि हाइड्रा होता है, और हमारा जो मेड्यूसा है दैट इज अम्ब्रेला शेप्ड, जैसा कि जेलीफिश होता है। ठीक है, ये पॉलिप और मेड्यूसॉइड स्टेजेस है। पॉलिप यूजुअली सेसाइल होता है, यानी कि अटैच्ड टू सबस्ट्रेटम, मूवमेंट नहीं होता इसमें, और इसमें मूवमेंट होता है। ये हमारा एसेक्सुअल स्टेज है और ये हमारा सेक्सुअल स्टेज है, और ये ऑल्टरनेटिवली अपीयर होते हैं। I hope it is completely clear to all of you. नहीं, अभी तो दिख गया ना, वो पिक्चर नहीं दिख रहा होगा, आप इसको देख लीजिए, कोई खास बात नहीं है। बोलो जल्दी से रिप्लाई करो भाई, बात समझ में आई या नहीं? अजीजुर रहमान कह रहे हैं difference between metagenesis and metamorphosis. Metamorphosis तो बिल्कुल डिफरेंट प्रोसेस है। मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है conversion of larva into adult. यहां लार्वा से एडल्ट नहीं बन रहा है, ये तो लाइफ साइकिल में ऑल्टरनेटिवली स्टेजेस अपीयर हो रही हैं। पहले पॉलिप आया, फिर मेड्यूसा आया, फिर पॉलिप आया, फिर मेड्यूसा आया। अच्छा, ये भी याद रखना है कि सारे के सारे सीलेंट्रेट्स मेटाजेनेसिस एग्जिबिट नहीं करते। मेटाजेनेसिस का जो करेक्टरिस्टिक एग्जाम्पल है वो कौन है, देखना जरा, ओबेलिया, जिसको हम कहते हैं सी फर। ये इसका एग्जाम्पल है, क्योंकि इसकी लाइफ साइकिल में पॉलिप भी अपीयर होता है, मेडूसा भी, और दोनों लगभग बराबर वक्त के लिए अपीयर होते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं हाइड्रा मेटाजेनेसिस एग्जिबिट करता है क्या? द आंसर इज नो, क्योंकि आपने हाइड्रा को कभी भी अम्ब्रेला शेप में नहीं देखा, उसमें अम्ब्रेला शेप का स्ट्रक्चर यानी मेडूसा बनता ही नहीं है, तो वो मेटाजेनेसिस एग्जिबिट नहीं करता। क्या आपने जेलीफिश को कभी सिलेंड्रिकल फॉर्म में देखा है? नो, क्योंकि जेलीफिश में वो सिलेंड्रिकल स्टेज अपीयर ही नहीं होता। तो न तो जेलीफिश मेटाजेनेसिस एग्जिबिट कर रहा है ना हाइड्रा। मेटाजेनेसिस कौन एग्जिबिट कर रहा है? ओबेलिया, सी फर। बहुत इंपॉर्टेंट है, जाने कितनी ही बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, कितनी ही बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा बेटा।
हाँ लार्वा होता है ना प्लेनुला, वो लार्वा आकर के चिपक जाएगा। ये देखो, ये रहा स्विमिंग लार्वा बन रहा है ना यहाँ पे, दिस इज स्विमिंग लार्वा और planula. So that is metagenesis. Clear है सारे बच्चों को? जल्दी से रिप्लाई करो भाई, फिर मैं आगे चलूं। शाबाश जोया, बोलो बेटा, जल्दी से बोलो। चलो जी आगे चलते हैं। अब जरा कुछ एग्जाम्पल देख लें यहाँ। ये बहुत ब्यूटीफुल ऑर्गेनिज्म होते हैं, कलरफुल होते हैं। और देखो जरा हाइड्रा तो इसमें इमेज दिख ही नहीं रहा है आपको, देखने की जरूरत भी नहीं है। दूसरा है फाइसेलिया, जिसको हम कहते हैं पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर। ये जो दिख रहा है ना आपको, दिस इज फाइसेलिया। ये कॉलोनियल स्ट्रक्चर है, पूरी कॉलोनी होती है इसकी, <coughs> जिसमें कई तरीके के ऑर्गेनिज्म एक साथ <coughs> एग्जिस्ट करते हैं, जिनको गैस्ट्रोजोइड, गोनोजोइड, डेक्टाइलोजोइड ये टर्म यूज करते हैं। ओबेलिया या सीफर, <coughs> इसके बारे में बता ही चुका हूं। मिलीपोरा या स्टिंग कोरल, मेट्रीडियम या सी एनिमोन जो यहां आपको दिखाई दे रहा है, देखिए सी एनिमोन। और सी एनिमोन का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है भाई? सी एनिमोन में बाई रेडियल सिमेट्री एग्जिस्ट करता है बेटा। फिर जरा यहां देखो, ये आपको ऑरेलिया या जेलीफिश दिखाई दे रहा है। यहां आपको कोरेलियम दिखाई दे रहा है, जिसको रेड कोरल कहते हैं, जिससे कि हमें मूंगा मिलता है। ये रहा कोरेलियम। फिर यहां देखो आपको यहां दिखाई दे रहा है गॉर्गोनिया, जिसको कहते हैं सी फैन, पंखे के जैसा है ना ये, तो इसको सी फैन कहते हैं। इसी तरीके से मैंड्रेना, ये देखो ब्रेन के जैसा दिखाई दे रहा है, इसको ब्रेन कोरल कहते हैं। ठीक है। एल्सायोनियम डेड मैन्स फिंगर और फंजिया मशरूम कोरल, ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हुए सीलेंट्रे का। आपको hydra, Aurelia jellyfish, Obelia, sea fur, Metridium या सी एनिमोन और मिलीपोरा स्टिंग कोरल, एटलीस्ट ये सारी की सारी चीजें पता होनी चाहिए। ये पांच छह एग्जांपल तो एसेंशियली पता होना ही चाहिए। <clears throat> ठीक है ना बच्चों, जल्दी से सेशन को लाइक करो और शेयर करो। अब आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं। आपने रिपीटेटिवली एक टर्म सुना होगा, कोरल। ये कोरल क्या होते हैं भाई? व्हाट आर कोरल? कोरल किसे कहेंगे? <coughs> एनीवन, कोई भी बच्चा। मान सिंह कह रहे हैं मूंगा क्या होता है? अंगूठी पहने देखा है कभी किसी को? अभी दो तीन बार बताया ना आपको, अंगूठी में लाल रंग का पत्थर पहन के रखते हैं कुछ लोग, that is known as corallium और मूंगा। <clears throat> हाँ भाई बताओ जल्दी से, कोरल टर्म सुना है कि नहीं बेटा? कोरल, कोरल एक जनरलाइज्ड टर्म है। जैसे मैं कहूं शार्क, शार्क एक जनरल टर्म है, कई तरीके की शार्क फिशेस होती हैं। जैसे मैं कहूं स्नेल, एक जनरलाइज्ड टर्म है, कई तरीके के स्नेल होते हैं। जैसे मैं कहूं ऑयस्टर, जनरलाइज्ड टर्म है, कई तरीके के ऑयस्टर होते हैं। जैसे मैं कहूं स्नेक, जैसे मैं कहूं लिजार्ड, वैसे ही एक टर्म है कोरल। तो सीलेंट्रेटा के <clears throat> सीलेंट्रेटा के वो सारे मेंबर्स जिनकी बॉडी के चारों तरफ कैल्शियम कार्बोनेट का एक्सोस्केलेटन एग्जिस्ट करता है, they are known as corals. Coral का मतलब having exoskeleton of calcium carbonate. और ये ओशनिक वाटर में, समुद्र में बहुत बड़ी बड़ी कॉलोनीज बनाते हैं। देखो जरा, ब्यूटीफुल कॉलोनीज। आप कभी गूगल करके देखेंगे इनकी इमेजेस को, ये इतनी खूबसूरत कॉलोनीज होती हैं, कलरफुल। देखो इसमें आपको कई तरीके के स्पॉन्जेस दिखाई देंगे। ये इधर आपको ब्रेन कोरल दिखाई दे रहा है, इधर आपको ये सी फैन दिखाई दे रहा है, ठीक है, इधर मेंड्रेना दिखाई दे रहा है, इधर डेडमैन्स फिंगर दिखाई दे रहा है। बहुत सारे कोरल की कॉलोनी है पूरी की पूरी, ये एक पूरा इकोसिस्टम है इनका, और बहुत बड़ी बड़ी कॉलोनीज बनती हैं ये। इन कॉलोनीज को हम क्या कहते हैं बच्चों? कोरल रीफ। और ये कोरल रीफ यूजुअली किसी आइलैंड को एनसर्कल करती हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, हालांकि आप इसे न भी याद रखें तो चलेगा क्योंकि एनसीईआरटी की पेरिफेरी से थोड़ा सा बाहर है, लेकिन एक बार जानने के लिए समझ लीजिए। ये आपको एक आइलैंड दिख रहा है यहाँ पे, ये आइलैंड दिख रहा है और ये आइलैंड है यहाँ पे, लेकिन वो डूबा हुआ है पानी में। तो आइलैंड को चारों तरफ से जो चीज कवर कर रही है ये कोरल रीफ कहलाती है। कोरल रीफ यूजुअली आइलैंड के चारों तरफ होती है, ठीक है। जैसे दुनिया का जो सबसे बड़ा कोरल रीफ है that is Great Barrier Reef, जो पूरे ऑस्ट्रेलिया को चारों तरफ से एनसर्कल करता है, करीब ढाई हजार किलोमीटर उसका लेंथ है, ठीक है ना, जो ऑस्ट्रेलिया को चारों तरफ से कवर कर रहा है, ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है ना। अब देखो जरा ये कोरल रीफ देखो, large colony of corals usually covers an island, और ये तीन तरीके की हो सकती हैं, फ्रिंजिंग, बैरियर और एटॉल। अगर ये आपका आइलैंड है, ये आपका द्वीप है और ये आपका कोरल रीफ है, इसके किनारे से बिल्कुल चिपका हुआ कोरल रीफ है, मतलब कोरल रीफ और इसके किनारे के बीच में डिस्टेंस न के बराबर है या तीन चार सौ पाँच सौ मीटर है, इससे ज़्यादा नहीं है, तो ऐसा रीफ कहलाता है फ्रिंजिंग रीफ। अगर आइलैंड और इस कोरल रीफ के बीच में कुछ किलोमीटर्स का डिस्टेंस है, थ्री किलोमीटर्स, फोर किलोमीटर्स, तो इसे कहते हैं बैरियर रीफ। जैसे कि मैंने आपको बताया ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के चारों तरफ जो रीफ है वो ग्रेट बैरियर रीफ है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का जो किनारा है और कोरल रीफ है उसके बीच में कुछ किलोमीटर्स का डिफरेंस होता है, ठीक है। और अगर ये आइलैंड पूरी तरीके से पानी में डूब चुका है और कोरल रीफ केवल पानी को एनसर्कल कर रहा है, आइलैंड तो नीचे चला गया, डूब गया, और ये कोरल रीफ है, तो ऐसा कोरल रीफ कहलाता है एटॉल। एटॉल पर क्वेश्चन पूछा गया है एक बार कि एटॉल का मतलब क्या है। ऐसा कोरल रीफ जो कि एक सबमर्ज्ड डूबे हुए आइलैंड को कवर करता है, केवल पानी को कवर कर रहा है, यूं मान के चलिए। एक और चीज पूछी जाती है वो ये कि इस आइलैंड और इस कोरल रीफ के बीच में ये जो पानी का कॉलम दिखाई दे रहा है इसको क्या कहते हैं? The answer is lagoon. Lagoon पर भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया, लगून का मीनिंग क्या है? तो जो द्वीप है, जो आइलैंड है और जो कोरल रीफ है उसके बीच में पानी का जो कॉलम है वो पानी का कॉलम क्या कहलाता है बेटा? Lagoon. That is known as lagoon. <clears throat> समझ में आ गई बात? जल्दी से रिप्लाई करो भाई। कोरल रीफ का कंसेप्ट क्लियर है? I am repeating it again. Coral reef large colony of corals जो यूजुअली किसी आइलैंड को कवर करती है। ये तो कोरल रीफ का मतलब हुआ। कोरल टर्म का क्या मतलब है? ऐसे सीलेंट्रेट जिनकी बॉडी के चारों तरफ कैल्शियम कार्बोनेट का एक्सोस्केलेटन हो, they are known as corals. तीसरे नंबर पर तीन तरीके की कोरल रीफ हो सकती हैं, फ्रिंजिंग, बैरियर एंड एटॉल। अगर कोरल रीफ बिल्कुल नजदीक है किनारे के तो फ्रिंजिंग, अगर किसी आइलैंड के किनारे और कोरल रीफ के बीच में कुछ किलोमीटर्स का डिफरेंस है देन इट इज बैरियर, और अगर वो एक डूबे हुए आइलैंड को कवर कर रही है यानी कि केवल पानी के कॉलम पर है तो उसे कहेंगे एटॉल। और आइलैंड और इस कोरल रीफ के बीच में जो पानी का कॉलम दिखाई दे रहा है that column is known as lagoon. बोलो, सभी बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे भाई, जल्दी से जल्दी से, फिर मैं आगे वाले फाइलम पर प्रोसीड करूं। रिस्पॉन्ड फास्ट। <clears throat> शाबाश। टेलीग्राम ग्रुप कौन सा है? अब सुनो मेरी बात, इस ये जो वीडियो चल रहा है ना यूट्यूब का, इसका डिस्क्रिप्शन आपको मिलेगा। इसके डिस्क्रिप्शन पर जब जाएंगे तो you will find a link. अभी जैसे ये लेक्चर कंप्लीट होगा ना, लेक्चर कंप्लीट होने के बाद विद इन फाइव मिनट्स आपको ये सारे के सारे नोट्स उस ग्रुप पर मिलेंगे पीडीएफ फॉर्मेट में। उस ग्रुप को ज्वाइन करना न भूलें, है ना, सारे के सारे बच्चे ज्वाइन करें। दैट इज सीलेंट्रेटा। आगे चलते हैं साहब। <coughs> ये बड़ा छोटा सा फाइलम है, it will take hardly five ten minutes, जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं इसको। This is Ctenophora. Ctenophora पूरे animal kingdom का स्मॉलेस्ट फाइलम है।
और स्मॉलेस्ट फाइलम मैं क्यों कह रहा हूं, किस पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं, क्योंकि नंबर ऑफ स्पीसीज इसमें सबसे कम है, मिनिमम, तो इस वजह से ये स्मॉलेस्ट हो गया। दूसरा, इसमें जो ऑर्गेनिज्म है वो भी ट्रांसपेरेंट होते हैं, ब्यूटीफुल ऑर्गेनिज्म होते हैं। और एक बड़ी खास बात इन ऑर्गेनिज्म में होती है that they produce light, they emit light. जैसे जुगनू होता है ना, जुगनू, जुगनू चमकता है, वैसे ही ये ऑर्गेनिज्म भी लाइट एमिट करते हैं, है ना, बायोल्यूमिनेसेंस कहते हैं जिसे हिंदी में कहते हैं जैव प्रदीप्ति। कोई अगर बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म लाइट एमिट करे तो उस इवेंट को कहा जाता है बायोल्यूमिनेसेंस। इनके कैरेक्टर्स देख लेते हैं जल्दी से। एक्वेटिक होते हैं, सारे पानी में मिलेंगे और सारे मरीन वाटर में मिलेंगे, मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म। जबकि हमने पोरीफेरा और सीलेंट्रेटा में क्या पढ़ा, फ्रेश वाटर्ड भी होते हैं, यहां सारे मरीन है। सेल टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये वही ऑर्गेनाइजेशन है बेटा जो सीलेंट्रेटा में बताया था, same organisation, same body plan जो कि हमने सीलेंट्रेटा में पढ़ा था, blind sac body plan. Biradial symmetry and diploblastic. अब यहां केवल बाइरेडियल सिमेट्री है, एक्सक्लूसिवली बाइरेडियल। सीलेंट्रेटा में क्या था, radial as well as biradial दोनों एग्जिस्ट करता था। प्रीडोमिनेटिंगली तो रेडियल था और कुछ में बाइरेडियल भी एग्जिस्ट करता था। अब यहां एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, they possess 8 parallel comb plates. ये कॉम्ब प्लेट क्या होते हैं भैया, जल्दी से देखो, हैव अ लुक। मान लो कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है, अब इस ऑर्गेनिज्म की बॉडी पर इस तरीके के पैरेलल 8 ये जो प्लेट्स आपको दिखाई दे रहे हैं इनको कहते हैं कॉम्ब प्लेट्स, और ये बनते हैं कुछ सेल्स के फ्यूजन से जिनको हम कहते हैं कॉलोब्लास्ट। इन सेल्स के फ्यूजन से ये प्लेट्स बनती हैं। इन प्लेट्स को थोड़ा क्लोजली देखें तो कॉलोब्लास्ट के फ्यूजन से ये बनते हैं, इस वजह से ये कॉम्ब के जैसे दिखाई देने लग जाते हैं। तो ये क्या दिखाई दे रहे हैं आपको, 8 पैरेलल कॉम्ब प्लेट्स। इस पॉइंट को अच्छे से याद रखें, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कॉम्ब प्लेट्स का मीनिंग क्या होता है। तो इनकी पूरी बॉडी पर कॉम्ब प्लेट्स होते हैं, vertical parallel 8 comb plates which are formed by the fusion of colloblast cells. ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो गया, ठीक है भाई। आप देखो रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन यहां भी डिफ्यूजन से है, सेम वही प्रोसेस चल रहा है जो हमने सीलेंट्रेटा में पढ़ा। अभी तक न तो स्पेसिफाइड रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर आया है न एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर आया है। अब देखो जरा इसको पढ़ो, body is transparent and bioluminescence, ability to emit light, light emit करने की एबिलिटी कहलाती है बायोल्यूमिनेसेंस। और अब एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट, पोरीफेरा और सीलेंट्रेटा में मैंने आपको क्या बताया था बेटा, रिप्रोडक्शन कैसा होता है, asexual as well as sexual. Asexual भी होता है, सेक्सुअल जैसे कि बडिंग होता है, हाइड्रा में बडिंग होती है ना, that is asexual. और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो होगा ही, क्योंकि जो मेड्यूसा स्टेज है हमारा वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा। ये पहला फाइलम हमारे पास आया है जिसमें रिप्रोडक्शन का मोड केवल क्या है, सेक्सुअल। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें एग्जिस्ट ही नहीं करता। इससे पहले के फाइला में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मिल जाएगा, लेकिन यहां एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ही नहीं, एक्सक्लूसिवली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एग्जिस्ट करता है। और यहां जो लार्वा है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, लार्वा का नाम है सिडीपीड। अब देखो जरा लार्वा के नाम बताना शुरू करो जल्दी जल्दी। पोरीफेरा के लार्वा बोलो भाई, कौन बताएगा? Reply fast, reply fast. Porifera का लार्वा बोलो, लार्वा बोलो पोरीफेरा का, फिर सीलेंट्रेटा का, फिर उसके बाद इस पे आएंगे तीनों। देखो कंपैरेटिव स्टडी जरूरी है, जब भी आप ये फाइलम पढ़ रहे हैं तो आप इससे पीछे वाले फाइलम के करेक्टर याद करते जाइए, तो थोड़ा टेक्सोनॉमी समझने में और याद करने में आसानी होगी। ओके हरजोत, वेरी गुड बेटा। एम्फीब्लास्टुला एक और एक और होता है, one more name is there, Harjot parenchyma, very good. Porifera के लार्वल स्टेज होते हैं एम्फीब्लास्टुला, पेरेन्काइमुला। अब जरा सारे के सारे बच्चे सीलेंट्रेटा का लार्वा बताओ, शाबाश, रिस्पॉन्ड फास्ट। सीलेंट्रेटा का लार्वा, सीलेंट्रेटा का लार्वा प्लेनुला, वेरी गुड। और अब आए हम टीनोफोरा पर, तो टीनोफोरा का लार्वा है सिडीपिड। लार्वल स्टेजेस के नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, ठीक है। अब इनके जो ऑर्गेनिज्म हैं, ये देखो, ये गोल होते हैं बॉल के जैसे, तो कई बार इनको सी वॉलनट भी बोल देते हैं। वॉलनट समझते हैं आप, अखरोट। सी गूसबेरी भी बोल देते हैं, ठीक है। कई बार ये इस शेप में मिलते हैं बेल्ट के जैसे, जैसे ये जो दिखाई दे रहा है ना आपको, ये है सेस्टम और वेलामन, जिसको कहते हैं वीनस गर्डल। तो ये बेल्ट के जैसा ऑर्गेनिज्म है, ट्रांसपेरेंट ही सारे के सारे, है ना। और <clears throat> ये आपको बेरोय दिखाई दे रहा है, ये आपको सी गूसबेरी या सी वॉलनट दिखाई दे रहा है, हॉर्मीफोरा, हॉर्मीफोरा जिसको सी वॉलनट या सी गूसबेरी कह देते हैं। ये आपको सेस्टम दिखाई दे रहा है जिसको वीनस गर्डल बोल दिया जाता है।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आपको टीनोफोरा में याद रखनी है। ठीक है साहब। देखो बेटा ऐसा है, अभी भी सारे बच्चों ने लाइक नहीं किया, अभी भी सारे बच्चों ने शेयर नहीं किया है। जल्दी से जल्दी से देखो, मुझे पता चलना चाहिए ना एक बार कि कितने बच्चे क्लास में हैं, कितने बच्चों को मजा आ रहा है सेशन में, कितने बच्चों को ये चीजें समझ में आ रही हैं। So we have completed three phyla, Porifera, Coelenterata and Ctenophora. यहां तक की कहानी क्लियर है तो मैं आगे चलूं जल्दी। हरजोत, बिल्कुल स्पेशल क्लासेस होती हैं और स्पेशल क्लासेस के लिंक मैं ग्रुप पे शेयर करता हूं और स्पेशल क्लासेस में भी आप आइए, और अगर आपने प्लस सब्सक्राइब कर रखा है तो आप प्लस पर भी आइए, है ना। तीनों फाइला में कोई परेशानी नहीं है भाई, किसी को कोई समस्या नहीं है। पूर्णिमा, इलेवेंथ वाला भी करेंगे बेटा, जल्दी से, थोड़ा सा वेट करो, थोड़ा सा वेट करो। गुड बेटा, याद करना पड़ेगा, ये कंपैरेटिव है चीजें सारी की सारी। चलो अब मैं अगले फाइलम पर मूव करता हूं और हमारा नेक्स्ट फाइलम आता है प्लेटी हेलमिन्थीज। प्लेटी और हेलमिन्थीज, इन दोनों का मीनिंग समझो सबसे पहले तो। देखो, प्लेटी टर्म का मतलब होता है प्लेट और हेलमिंथ का मतलब होता है वर्म। तो ये जो टर्म है हमारा प्लेटी हेलमिन्थीज, यहां इसको हम कह सकते हैं flat worms. We can use the term flat worms for Platyhelminthes. अब एक बात याद कीजिए, प्लेटी हेलमिन्थीज बड़ा इंपॉर्टेंट फाइलम है और कई कारणों से इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे रीजंस से। पहला रीजन, मतलब देखो बहुत सारी चीजें, बहुत सारे कैरेक्टर्स पूरे animal kingdom में पहली बार प्लेटी हेलमिन्थीज में अपीयर होते हैं। सुनिएगा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूं आपको। जैसे <clears throat> ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर, तीन जर्म लेयर इससे पहले कहीं थे ही नहीं, पहली बार तीन जर्म लेयर बनेंगे, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। इससे पहले के दोनों फाइला क्या थे? डिप्लोब्लास्टिक। पहली बार बाइलेटरल सिमेट्री आएगा, इससे पहले या तो ऑर्गेनिज्म एसिमेट्रिकल थे या उनमें रेडियल सिमेट्री थी, बाइलेटरल कहीं नहीं था, यहां बाइलेटरल सिमेट्री आया। पहली बार हम सीलोम टर्म का इस्तेमाल करेंगे, चाहे हम ये कहेंगे कि इनमें सीलोम नहीं होता, ए सीलोमेट है, सीलोम बन सकता था लेकिन नहीं बन पाया, but still the term coelom will be used for the first time in this phylum. इससे पहले के किसी फाइलम में एलिमेंट्री कैनाल नहीं हम यूज करते टर्म। पोरीफेरा की कैविटी को क्या कहा था?
पैरागैस्ट्रिक कैविटी या स्पॉन्जोसील। सीलेंट्रेट्स की कैविटी को क्या कहा? गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। टीनोफोर्स की कैविटी भी वही गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी। यहां आकर पहली बार टर्म इस्तेमाल करेंगे एलिमेंट्री कैनाल। हालांकि वो एलिमेंट्री कैनाल होता है इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट क्यों? क्योंकि केवल एक ही तरफ ओपनिंग मिलती है। जैसे मैं अगर यहां आपके लिए फेशियोला का स्ट्रक्चर ड्रॉ करूं, this is Fasciola, liver fluke जिसे हम कहते हैं, ये इसके सकर्स हैं और ये इसका एलिमेंट्री कैनाल है। ये ब्रांच्ड एलिमेंट्री कैनाल होता है, but that is incomplete alimentary canal. Alimentary canal which is incomplete. Incomplete इस वजह से है क्योंकि ओपनिंग केवल एक ही तरफ है, सिंगल ओपनिंग है, that is why it is incomplete. इससे पहले के किसी फाइलम में, देख रहे हो आप कितने सारे कैरेक्टर पहली बार आ रहे हैं, इससे पहले के किसी फाइलम में स्पेसिफाइड एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर नहीं था। याद करो, पोरीफेरन्स, सीलेंट्रेट्स, टीनोफोर्स, तीनों में आपने एक्सक्रीशन कैसे पढ़ा है? डिफ्यूजन, जनरल बॉडी सरफेस से डिफ्यूज। यहां पहली बार स्पेसिफाइड एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर बनता है जिस पर न जाने कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है, flame cell, specified excretory structure. तो मैंने पांच छह चीजें आपको बताई जो कि प्लेटीहेलमिन्थीज में पहली बार अपीयर होंगी पूरे के पूरे animal kingdom में, उससे पहले वो एग्जिस्ट करती ही नहीं थी। So let us go through. अच्छा, ये ज्यादातर एंडोपैरासिटिक होते हैं भाई, कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं, मतलब किसी न किसी वर्टिब्रेट की बॉडी के अंदर पैरासिटिक फॉर्म में मिलेंगे। टिश्यू ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन ये भी इससे पहले नहीं था। बॉडी प्लान तो ब्लाइंड सैक ही है, लेकिन ये ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर आ गया। ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर इससे पहले अवेलेबल नहीं था। सारे के सारे ग्रुप्स कैसे थे भाई? डिप्लोब्लास्टिक। ए सीलोमेट, इनमें सीलोम बन सकता था लेकिन बन नहीं पाया। बाइलेटरल सिमेट्री, रेस्पिरेशन तो डिफ्यूजन से ही हो रहा है, लेकिन एक्सक्रीशन के लिए फ्लेम सेल बनके तैयार हो गए। और एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इनका जो नर्वस सिस्टम होता है वो सीढ़ी के शेप का होता है, लेडर लाइक। लेडर लाइक कैसे, देखना जरा ध्यान से। दो गैंग्लियन यहां होते हैं आगे की तरफ, इन दो गैंग्लियन से दो लॉन्गिट्यूडिनल नर्व्स निकलते हैं और ये लॉन्गिट्यूडिनल नर्व्स हॉरिजॉन्टल नर्व्स से कनेक्टेड होते हैं। तो ये जो आपको लेडर लाइक नर्वस सिस्टम दिखाई दे रहा है, that also is characteristic feature of phylum Platyhelminthes. There are two anterior ganglions, two longitudinal nerves and then horizontal nerves. Mostly hermaphrodite. Hermaphrodite क्या होता है भाई, जल्दी से बोलो।
What is hermaphrodite? What is the meaning of hermaphrodite? Hermaphrodite का मतलब जिसमें मेल और female reproductive organ simultaneously exist करते हो एक साथ, ठीक है, वो हर्मेफ्रोडाइट कहलाए। इनमें भी केवल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होगा, लेकिन यहां हम लार्वल स्टेजेस का नाम नहीं लिख रहे। क्यों नहीं लिख रहे? क्योंकि इनका लाइफ साइकिल होता है कॉम्प्लिकेटेड और उसमें बहुत सारे लार्वल स्टेजेस बनते हैं। जैसे अगर मैं फेशियोला के लार्वा आपको बताना शुरू करूं, <clears throat> ये लिवर फ्लूक है, आपको ये याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर मैं लार्वा के नाम आपको बताऊं, इनकी लाइफ साइकिल में पांच लार्वा अपीयर होते हैं, miracidium, sporocyst, redia, cercaria, metacercaria. और ऐसे ही हर ऑर्गेनिज्म की लाइफ साइकिल में मल्टीपल लार्वल स्टेजेस अपीयर होती हैं। इस वजह से हमें लार्वल स्टेजेस के नाम यहां याद नहीं करने हैं। Now I am repeating it again, I am repeating it again. वो सारे कैरेक्टर जो प्लेटीहेलमिन्थीज में पहली बार अपीयर हुए animal kingdom में, उससे पहले थे ही नहीं। फर्स्ट, ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर, तीन जर्म लेयर पहली बार आए। सेकंड, एलिमेंट्री कैनाल पहली बार बना, हालांकि वो इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट इसलिए क्योंकि इधर ओपनिंग नहीं है। थर्ड, टिश्यू ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन आया, इससे पहले ऑर्गन बने ही नहीं थे, टिश्यू तक चीजें बनी थी, ऑर्गन पहली बार यहां आकर बने हैं, इससे पहले नहीं बने। चौथा, स्पेसिफाइड एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर पहली बार आया, यानी कि flame cell. Ladder like nervous system पहली बार आया, मीजोडर्म पहली बार आया। आ रही है कि नहीं बात समझ में? तो इस वजह से प्लेटीहेलमिन्थीज का अपना एक इंपॉर्टेंस है। हालांकि प्लेटीहेलमिन्थीज के ज्यादातर ऑर्गेनिज्म, प्लेटीहेलमिन्थीज के ज्यादातर ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं? एंडोपैरासिटिक नेचर के। Now let us go through the examples. ये देखो, यहां आपको कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स दिखाई दे रहे हैं प्लेटीहेलमिन्थीज के, जल्दी से देख लीजिए। सबसे पहला है Dugesia, also known as planaria. ये है प्लेनेरिया। इस ऑर्गेनिज्म की खास बात क्या है? ये फ्री लिविंग है। इसके अलावा जितने भी एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे वो एंडोपैरासिटिक होते हैं। ये फ्री लिविंग ऑर्गेनिज्म है, डुगेशिया और प्लेनेरिया। ठीक है, एक एग्जाम्पल तो ये हुआ। दूसरे पर आओ, ये आपको लिवर फ्लूक दिखाई दे रहा है, फेशियोला। तीसरे नंबर पर आओ, ये आपको पैरागोनिमस दिखाई दे रहा है, जिसको हम कहते हैं लंग फ्लूक। फिर यहां आओ, इसको तो पहचानते ही हो सारे के सारे बच्चे, what is this? Tapeworm.
इसको भी पहचानते हो, शिस्टोसोमा। शिस्टोसोमा जिसे हम कहते हैं ब्लड फ्लूक, इसको खास तौर से याद रखना है आप। इसको खास तौर से क्यों याद रखना है? सुनो सुनो सुनो, बात सुनो। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बताया, ये सारे ऑर्गेनिज्म कैसे हैं? हर्मेफ्रोडाइट, यानी कि मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक ही एनिमल में मिलेंगे, एक ही ऑर्गेनिज्म में एग्जिस्ट करेंगे, यानी इनमें मेल और फीमेल सेपरेट नहीं होते। But there is an exception, schistosoma, that is blood fluke. ये शिस्टोसोमा दिखाई दे रहा है आपको, इसमें फीमेल और मेल दोनों दिख रहे हैं। और ये न केवल यूनिसेक्सुअल है, schistosoma is unisexual and it also exhibit sexual dimorphism. इन दोनों बातों में भी डिफरेंस है भाई। यूनिसेक्सुअल होना तो एक बात है, यूनिसेक्सुअल होने का मतलब केवल इतना है कि मेल और फीमेल अलग-अलग है, लेकिन अगर उन मेल और फीमेल को आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते तो वो यूनिसेक्सुअल तो हैं, but they are not exhibiting sexual dimorphism. Sexual dimorphism का मतलब यह है कि मेल और फीमेल की मॉर्फोलॉजी अलग-अलग है और आप केवल देखकर ऑब्जर्व करके ये बता सकते हैं whether this is male and this is female. तो being unisexual is a different issue and being sexually dimorphic is another thing. आ रही है बात समझ में? जो ऑर्गेनिज्म यूनिसेक्सुअल है जरूरी नहीं है कि वो सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म भी एग्जिबिट करता हो। आ रही है कि नहीं बात समझ में? तो सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म का मतलब है male and female are distinct, point one, and two, they can be identified easily by observing them because of their different and distinct morphological features. समझ में आई बात? अब जिन जिन बच्चों ने सेशन अभी तक लाइक नहीं किया है वो जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दें। डुगेशिया और प्लेनेरिया फ्री लिविंग है, फैशियोला शीप लिवर फ्लूक है, शिस्टोसोमा ब्लड फ्लूक है, पैरागोनिमस लंग फ्लूक है, क्लोनॉर्किस आपका चाइनीज लिवर फ्लूक है, टीनिया सोलियम पोर्क टेपवर्म है जिसकी वजह से हमें टीनियासिस होता है, टीनिया सेजिनेटा बीफ टेपवर्म है, इकाइनोकॉकस आपका डॉग टेपवर्म है। ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हो गए। और शिस्टोसोमा जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको कि एक तो ये यूनिसेक्सुअल होते हैं और दूसरा इनमें सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म भी एग्जिस्ट करती है। समझ में आई कि नहीं बात भाई? सारे बच्चे रिप्लाई करेंगे जल्दी से। I am going through your messages, give me a thumbs up अगर आपको सारी चीजें समझ में आ गई हैं तो जल्दी से बताइए जरा। अप टू प्लेटी हेलमिन्थीज कहानी क्लियर हो गई है या नहीं? फिर हम उसके बाद Aschelminthes पर मूव करेंगे। सभी बच्चे रिप्लाई करेंगे।
शाबाश। हाँ मान सिंह बोलो, क्या बताना है बेटा, क्या बताना है, जल्दी बोलो, क्या बताना है, जल्दी बोलो। ये देखो Aschelminthes है, एनालिड्स भी थे, इनको भी पढ़ेंगे जो आज का डेजिग्नेटेड था हमारा, बट थोड़ा सा चूंकि शुरुआती लेक्चर्स है ना, तो हम बहुत तेज़ी से आगे नहीं बढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएं इस तरीके से पढ़ रहे हैं चीज़ों को। बोलो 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 सर, टीनोफोरा में एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में क्या होता है? एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में होता है मीजोग्लिया, टीनोफोर्स में। हरजोत, मीजोग्लिया, जैसे सीलेंट्रेट्स में मीजोग्लिया होता है ना, वैसे ही टीनोफोर्स में भी मीजोग्लिया एग्जिस्ट करता है, जेलेटिनस होता है, ठीक है, अपीयरेंस में जेलेटिनस होता है। और बोलो, हाइड्रा में ब्रेन नहीं होता है। ब्रेन छोड़ो, हाइड्रा में तो नर्व सेल अपीयर हुए हैं अभी। <clears throat> नर्व सेल भी अनऑर्गेनाइज्ड मैनर में है, एक डिफ्यूज्ड नर्व नेट फॉर्म करते हैं। ब्रेन तो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ब्रेन तो पहली बार अगर आप टर्म इस्तेमाल करेंगे तो आर्थ्रोपोडा में करेंगे, उससे पहले तो ब्रेन टर्म ही इस्तेमाल नहीं कर सकते, और वो भी कर लेंगे, एग्जैक्टली ब्रेन नहीं है, वो सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन होता है जिसको हम ब्रेन बोल देते हैं आर्थ्रोपोड्स में। <clears throat> ट्रू सेंस में तो ब्रेन नहीं होता वो। बोलो बोलो बोलो। अब सुनो मेरी बात, जिन भी बच्चों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है, सभी बच्चे सेशन को लाइक करेंगे और आप मुझे ये बताएंगे कि आपको ये जो मॉर्निंग का सेशन है, जो सात बजे हमारी क्लास होती है, animal kingdom जो अभी हमने स्टार्ट किया है, are you enjoying this session? मज़ा आ रहा है आपको, समझ में आ रहा है कि नहीं अच्छे से? क्योंकि मैं इसी पेस से चलूँगा, नाइन्टी डेज़ का मेरा पूरा का पूरा डिवीज़न है और इन नाइन्टी डेज़ में आपका सिलेबस मुझे पूरा करवाना है, है ना? तो you just just give me a genuine and sincere feedback, सारे बच्चे, है ना? आप सभी का फीडबैक मुझे मिलेगा तो मेरे को पेस, क्योंकि थोड़ा सा पेस अब मैं बढ़ाऊंगा, ये शुरुआती लेक्चर थे तो पेस थोड़ा हमने कम रखा, आगे हम पेस थोड़ा सा और इंक्रीज करेंगे, लेकिन फिर भी आप सब लोगों की मेरे पास में फीडबैक आना चाहिए। और रूटीनली रूटीनली सारे के सारे सारे के सारे बच्चे सात बजे देखो क्लास में आ जाया करो। थोड़ा जल्दी उठने की आदत डालो बेटा, जल्दी उठने की आदत इसलिए डालो क्योंकि सेशन मिस नहीं होना चाहिए। कुछ चीज़ें पंद्रह बीस मिनट की निकल गई, उसके बाद में फिर आप आएंगे बीच में सेशन में एंटर करेंगे तो वो मज़ा नहीं आएगा, है ना? तो try to be present in class dot at seven, है ना? सात बजे आप क्लास में आने की कोशिश करें। और <clears throat> वेरी गुड, अब चार पाँच मिनट का ब्रेक लीजिए, किसी को चाय पीनी है, दूध पीना है, हल्का सा स्नैक्स, कुछ नाश्ता वाश्ता करना है, कुछ करना है, कर लीजिए। और चार मिनट पाँच मिनट से ज़्यादा का वक्त मत लीजिए ब्रेक में, क्योंकि ठीक आठ बजे अब अंकित सर की क्लास होने वाली है, फिजिक्स का सेशन होने वाला है। Ankit sir will be waiting for all of you. हम बहुत स्ट्रक्चर्ड मैनर में कोर्सेज को चला रहे हैं, तो जो जितने भी बच्चे अभी क्लास में प्रेजेंट हैं, they all must attend the next session also and then the next. ये सुबह का जो चार पाँच घंटे का टाइम है, इसको डिवोट करो बेटा तीन महीने तक, बहुत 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 आप लोगों को बेनिफिट होने वाला है, है ना। और प्लस जिसको भी सब्सक्राइब करना है, जरा इस कोड को याद रखेंगे सारे के सारे बच्चे, BDEV, use this code. इस कोड को इस्तेमाल करते ही मेरे पास एक मैसेज आ जाता है कि this particular student has used this code while subscribing this course and you come in direct mentorship. उसके बाद आपका सीधा कॉन्टैक्ट हो जाता है, सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाती हैं, स्टडी मटेरियल है, हैंड रिटन नोट्स हैं, डब्ल्यू पी पी एस हैं, क्वेश्चन पेपर्स हैं, काउंसलिंग sessions हैं, each and everything is made available to you. तो चलो ठीक है बेटा, अगली क्लास में सर वेट कर रहे हैं आपका। That is all for today. आपका दिन शुभ हो, आपका दिन मंगलमय हो। और जिन बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया है, अभी भी थोड़ा सा वक्त है, सेशन को लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिए। चलिए, tata, bye bye, good day.